हेलो बच्चों, आज हम लोग डिस्पर्सन ऑफ लाइट के बारे में पढ़ेंगे। पहले देखिए कि डिस्पर्सन ऑफ लाइट है क्या। जब व्हाइट लाइट किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है, यह आपका प्रिज्म है, इस प्रिज्म से होकर गुजरता है, तब यह सात रंग में जो है स्प्लिट होता है, सात रंग में टूट जाता है, जिसमें हम लोग सात रंगों की एक रंगीन पट्टी इस स्क्रीन पर प्राप्त करते हैं। V I B G Y O R, VIBGYOR द्वारा उसको हम लोग सूचित करते हैं। तो व्हाइट लाइट का सेवन कलर में टूटना, a splitting of white light into seven constituents colour, white light का सात रंग में टूटना डिस्पर्सन ऑफ लाइट कहलाता है। देखिए हम क्या कहे, a splitting of white light into its seven constituent constituents colours is called dispersion of light. Dispersion of light. White light का सात प्रकाश में टूटना कहलाता है आपका डिस्पर्सन ऑफ लाइट कहलाता है। अब आप बात समझिए, डिस्पर्सन के कॉज क्या हैं, इसके कारण क्या हैं। What are the cause of dispersion, माने व्हाइट लाइट जो है सेवन कलर में क्यों टूटता है। तो पहले समझिए, प्रिज्म से जो विचलन होता है पतले प्रिज्म से, उसके लिए आप फार्मूला जानते होइएगा कि डेल्टा बराबर mu minus one into A होता है। यह आपको बता रहा है कि डेल्टा जो है म्यू का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इसके बाद एक वैज्ञानिक कुशी थे जिन्होंने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और वेवलेंथ के बीच जो है एक रिलेशन दिया। वह रिलेशन था कि म्यू बराबर A plus B square by lambda square plus C पर पावर फोर बटा में लेमडा पर power four plus dot dot, मतलब कि म्यू जो है लेमडा का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इन दोनों रिलेशन से आप देखिएगा तो डेल्टा जो है वह एक बटा लेमडा का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, माने लेमडा का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। मतलब कि जिसका वेवलेंथ अधिक होता है वह कम डेविएट होता है और जिसका वेवलेंथ कम होता है वह अधिक डेविएट होता है। व्हाइट लाइट में वायलेट कलर का, वायलेट कलर का वेवलेंथ जो है कम होता है और रेड कलर का वेवलेंथ जो है लेमडा वह सबसे अधिक होता है। तो यह कम डेविएट होता है जबकि वायलेट जो होता है अधिक डेविएट होता है। <clears throat> डेविएशन के कारण, भिन्न भिन्न डेविएशन के कारण, व्हाइट लाइट के भिन्न भिन्न कलर के भिन्न भिन्न डेविएशन के कारण जो है यह जो है सेवन कलर में टूट जाता है। दूसरे ढंग से समझिए, इस रीजन को अब हम लोग दूसरे ढंग से समझेंगे। देखिए, एयर और वैक्यूम में, एयर और वैक्यूम में व्हाइट लाइट के जितने भी कलर हैं V I B G Y O R, इन सब का जो है स्पीड थ्री इंटू टेन पर पावर एट मीटर पर सेकेंड के इक्वल होता है। लेकिन जब व्हाइट लाइट, जब यह व्हाइट लाइट जो है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो इसकी वेलोसिटी बदल जाती है। एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने पर यहाँ जो है एयर से आपको एक अदर मीडियम में प्रवेश कर रहा है जिसमें कि आपका प्रिज्म है। तो फर्स्ट सरफेस पर पड़ते ही इसका स्पीड बदलता है, जिसमें रेड का स्पीड सबसे कम हो, सबसे अधिक होता है और वायलेट का स्पीड सबसे कम हो जाता है। देखिए रेड जो है सीधा ज़्यादा निकल गया है, ज़्यादा नहीं डेविएट हुआ है, मतलब इसका स्पीड जो है ज़्यादा है। यह ज़्यादा मुड़ने से क्या हो गया, इसका डेविएशन ज़्यादा होने से क्या हो गया कि इसका स्पीड जो होता है वो कम हो जाता है। तो इन सब का स्पीड जो है, सभी कलर्स ऑफ लाइट का स्पीड कम और ज़्यादा होने से जो है यह सेवन कलर में टूट जाता है। ओके, अब देखिए अगर आपसे पूछता है क्वेश्चन, डिस्पर्सन जो है वह प्रिज्म के किस सरफेस पर होता है, तभी हम कहे हैं कि व्हाइट लाइट में सेवन कलर होते हैं। जब वह एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो सेवन कलर्स ऑफ लाइट का स्पीड जो होता है वो बदल जाता है। यहाँ से यहाँ तक एयर में है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, रेड का भी सेम होगा, वायलेट का भी सेम होगा। लेकिन जैसे ही यह एयर से ग्लास में चाहे दूसरे चीज़ में प्रवेश करता है तो उसका स्पीड जो है सब कलर्स का अलग-अलग हो जाता है। रेड का सबसे अधिक होता है और वायलेट का सबसे कम होता है, क्योंकि यह ज़्यादा डेविएट हो जाता है और यह कम डेविएट होता है। इसमें आपको सातों कलर और भी हैं, सभी कलर हैं इसके बीच में। <clears throat> तो फर्स्ट सरफेस पर ही देखिए, यहाँ से फर्स्ट व्हाइट लाइट यहाँ आया, फर्स्ट सरफेस से जैसे ही दूसरे मीडियम में प्रवेश करेगा यहाँ डिस्पर्सन हो जाएगा। तो फर्स्ट सरफेस पर ही आपका क्या हो जाता है, डिस्पर्सन होता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि डिस्पर्सन जो होता है प्रिज्म में किस सरफेस पर होता है, तो फर्स्ट सरफेस पर होता है। सेकेंड सरफेस पर क्या होता है, तो सेकेंड सरफेस पर केवल रिफ्लेक्शन का क्रिया होता है, इस सरफेस पर केवल रिफ्लेक्शन होता है। और दूसरा बात अब समझिए थोड़ा सा, वायलेट कलर, वायलेट कलर के पास मैक्सिमम क्या-क्या चीज होता है, वायलेट कलर के पास मैक्सिमम क्या-क्या होता है। आप इसके लिए एक ट्रिक याद रखिएगा, D D R F, D D R F. तो डी का मतलब हो गया कि इसका डेविएशन सबसे अधिक होता है, वायलेट कलर का डेविएशन सबसे अधिक होता है। अगला डी का अर्थ हुआ कि इसका लेटरल डिस्प्लेसमेंट सबसे अधिक होता है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट सबसे अधिक होता है। आर का मतलब हुआ कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका सबसे अधिक होता है। और एफ का मतलब हुआ इसका फ्रीक्वेंसी सबसे अधिक होता है। ध्यान दीजिएगा, वायलेट कलर का व्हाइट लाइट में जो वायलेट कलर होता है उसके पास डी डी आर एफ सबसे अधिक होता है, मतलब उसका डेविएशन सबसे अधिक होता है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट सबसे अधिक होता है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे अधिक होता है और फ्रीक्वेंसी भी सबसे अधिक होता है। थोड़ा और बात समझिए, कोई वेव जो है इस ढंग से आगे चलता है, मान लीजिए कि एक सेकंड में रेड लाइट जो है यहाँ से यहाँ तक पहुँचता है, ये रेड लाइट के लिए हम दे दिए, एयर में चला है। अगर एयर में मान लीजिए कि चला है वायलेट भी, तो यह भी इतना ही डिस्टेंस पूरा करेगा, लेकिन देखिए यह ऐसे चलेगा। इसमें क्या देखिएगा कि यहाँ से यहाँ तक एक वेव हुआ, इसको वेव नंबर कहेंगे। Number of wave per second is called frequency, यह एक फ्रीक्वेंसी इसको कहेंगे। यहाँ से यहाँ तक दो फ्रीक्वेंसी के बराबर हो गया। लेकिन वायलेट में क्या हुआ, वायलेट में हुआ यहाँ से यहाँ तक एक हो गया, फिर दो हो गया, फिर तीन हो गया, फिर चार हो गया। इस ढंग से इसमें देखेंगे तो इसमें फ्रीक्वेंसी अधिक हो जाती है और इसमें फ्रीक्वेंसी जो होती है वह कम होती है। तो याद रखिएगा कि वायलेट कलर के पास सबसे अधिक क्या होता है, तो डी डी आर एफ अधिक होता है, उसका डेविएशन सबसे अधिक होता है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट सबसे अधिक होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होता है, फ्रीक्वेंसी अधिक होती है।
मैंने वायलेट कलर में नंबर ऑफ वेव ज़्यादा बनते हैं एक सेकेंड में, और रेड कलर में नंबर ऑफ वेवलेंथ जो होते हैं, नंबर ऑफ वेव जो होते हैं वह कम बनते हैं। इसकी फ्रीक्वेंसी कम होती है, इसकी फ्रीक्वेंसी अधिक होती है। ओके, अब हम लोग व्हाइट लाइट के बारे में पढ़ेंगे। देखिए व्हाइट लाइट, सनलाइट जिसे हम लोग डेली देखते हैं, सूर्य के प्रकाश को व्हाइट लाइट कहते हैं। सनलाइट जो हम लोग देखते हैं उसे क्या कहते हैं? व्हाइट लाइट कहते हैं। न्यूटन ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए और अपने एक्सपेरिमेंट के आधार पर उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला कि व्हाइट लाइट जो होता है वह सेवन कलर्स का बना होता है। इन सेवन कलर्स ऑफ लाइट को V I B G Y O R द्वारा सूचित किया जाता है। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड के द्वारा इसको सूचित किया जाता है। इन सबके वेवलेंथ को इंक्रीजिंग ऑर्डर में से बढ़ाइएगा। ये लेमडा जो है बढ़ते क्रम में लिखा गया। तो वायलेट का सबसे कम होता है, अड़तीस सौ से तैंतालीस सौ एंगस्ट्रॉम तक होता है, और रेड का जो होता है वो अठहत्तर सौ, चौंसठ सौ से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम तक होता है। इस ढंग से सेवन कलर्स जो है इतने के बीच में फैला हुआ है। अब मीन कलर यदि आप निकालते हैं, मीन कलर का वेवलेंथ, तो सबसे आप शुरू में देखिए अड़तीस सौ है, thirty eight hundred plus seventy eight hundred, इन दोनों को जोड़ करके और दो से भाग दे दीजिए। जब आप भाग दीजिएगा तो यह फिफ्टी एट हंड्रेड के एंगस्ट्रॉम के इक्वल हो जाएगा। आप फिफ्टी एट हंड्रेड देखिए यहाँ पर आपको येलो रीजन में आ जाता है। येलो रीजन फिफ्टी सेवन से सिक्सटी तक हो जाता है, थाउजेंड में एंगस्ट्रॉम में आ जाता है। अंठावन सौ येलो रीजन में आता है। मतलब येलो कलर को जो है ना हम लोग मीन कलर कहते हैं। येलो कलर को हम लोग मीन कलर कहते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। अब एक क्वेश्चन आप लोगों को बताते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन किस पर डिपेंड करता है? Angle of deviation depends upon किस पर निर्भर करता है या किस पर डिपेंड करता है? तो number one, angle of deviation refractive index पर डिपेंड करता है। दूसरा नंबर एंगल ऑफ प्रिज्म पर निर्भर करता है, एंगल ऑफ प्रिज्म पर निर्भर करता है। तीसरा वेवलेंथ ऑफ लाइट पर निर्भर करता है, वेवलेंथ ऑफ लाइट। चौथा आप याद रखिएगा टेम्परेचर पर भी निर्भर करता है, और नंबर पाँच में भी याद रखिए, एंगल ऑफ इंसिडेंस पर भी निर्भर करता है। एंगल ऑफ इंसिडेंस, आपतन कोण, तापमान, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य और प्रिज्म का कोण और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब अपवर्तनांक पर निर्भर करता है। देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अभी ऊपर में हम आपको बताए हैं कि यह जितना ही अधिक होता है डेविएशन भी उतना ही अधिक होता है। एंगल ऑफ प्रिज्म में भी यह जितना ही अधिक होता है डेविएशन उतना ही अधिक होता है। वेवलेंथ जितना ही अधिक होता है डेल्टा उतना ही कम होता है, डेविएशन उतना ही क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अब टेम्परेचर की बात समझिए, जैसे जैसे वायुमंडल में टेम्परेचर बढ़ता है, एटमॉस्फेयर में हमारा टेम्परेचर बढ़ता जाता है, वहाँ के मीडियम जो होता है वह रेयरर हो जाता है। मतलब वहाँ पर जितने मोलेकुल जो होते हैं, जो वायुमंडल में उपस्थित होते हैं एटमॉस्फेयर में हमारे, ये बहुत दूर दूर तक भाग जाते हैं। यानी उसमें जो है टेम्परेचर बढ़ने से आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होगा वह कम हो जाएगा, यानी डेविएशन जो होगा वह कम हो जाएगा, क्योंकि जब अणु ज़्यादा दूर दूर तक भागेंगे तो म्यू आपका कम हो जाएगा, और म्यू कम हो जाएगा तो आपका डेल्टा भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लेकिन एंगल ऑफ इंसिडेंस के बारे में अगर पूछ देगा कि angle of deviation depends upon angle of deviation, तो इस पर आपको जवाब देना होगा कि पहले जो है घटता है फिर बाद में जा कर के बढ़ता है। पहले क्या होता है, पहले घटता है तब बढ़ता है। First decreasing, first decreasing then increasing, यानी एंगल ऑफ डेविएशन का मान बढ़ने से, एंगल ऑफ इंसिडेंस का मान बढ़ने से एंगल ऑफ डेविएशन पहले डिक्रीज करता है और तब जो है इंक्रीज करता है। फिर से बात समझ लीजिए, एंगल ऑफ डेविएशन किस पर डिपेंड करता है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है तो आप याद रखिएगा कि एंगल ऑफ डेविएशन जो होता है वह refractive index, angle of prism, wavelength of light, temperature और एंगल ऑफ इंसिडेंस पर निर्भर करता है। म्यू बढ़ने से एंगल ऑफ डेविएशन बढ़ता है, एंगल ऑफ प्रिज्म में बढ़ने से एंगल ऑफ डेविएशन बढ़ता है, वेवलेंथ ऑफ लाइट बढ़ने से एंगल ऑफ डेविएशन घटता है, टेम्परेचर जो है बढ़ने से, टेम्परेचर बढ़ने से म्यू का मान घट जाता है, इसलिए एंगल ऑफ डेविएशन भी घट जाता है।
लेकिन एंगल ऑफ इंसिडेंस की बात होगी कि एंगल ऑफ डेविएशन इस पर कैसे डिपेंड करता है, तो कहेंगे कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जब बढ़ता है तो एंगल ऑफ डेविएशन का मान पहले घटता है और बाद में जो है वह बढ़ता जाता है। इस प्रकार के और भी वीडियो हम आप लोगों को अच्छा अच्छा लाते रहेंगे।